सब्सक्राइब कीजिए ध्येय आईएएस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, Dhyeya TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आलोक पुराणिक और आप देख रहे हैं हमारा साप्ताहिक कार्यक्रम AARTHIK MUDDEY। बैंकिंग जगत में बहुत कुछ हो रहा है। केंद्रीय बैंक यानी रिजर्व बैंक आफ इंडिया से केंद्र सरकार को होने वाली एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ रुपए की रकम चर्चा में रही। दूसरी तरफ 10 सरकारी बैंकों को आपस में मिलाकर उनकी संख्या 4 कर दी गई है। 2017 में सरकारी बैंकों की तादाद 27 थी, अब यह करीब 12 रह जानी है। करीब क्या 12 ही रह जानी है। सरकार ने सरकारी बैंकों के विलय को पांच ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था की दिशा में एक कदम बताया है। रिजर्व बैंक के एक पूर्व गवर्नर डी सुब्बाराव ने सवाल उठाया है कि अब सरकारी बैंकों की जरूरत है भी या नहीं। सरकार को सरकारी बैंकों में मेजोरिटी यानी 51% की शेयरधारिता को छोड़ने पर विचार करना चाहिए। समग्र बैंकिंग परिदृश्य पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ दो खास मेहमान मौजूद हैं। एक हैं एस के तिवारी जी, आप इंडियन इकोनॉमिक सर्विस के अधिकारी रहे हैं और आर्थिक प्रशासन से जुड़े रहे हैं। दूसरे हैं प्रोफेसर अनिल कुमार उपाध्याय, आप ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स में अधिकारी रहे हैं। इस बैंक का विलय Punjab National Bank में हो रहा है। चर्चा की शुरुआत से पहले देख लेते हैं इस मसले पे एक रिपोर्ट।
अर्थव्यवस्था के तमाम क्षेत्रों में चल रही मंदी की आहट और बेरोजगारी के बीच बीते 13 अगस्त को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आर्थिक सुधारों की दिशा में बड़े ऐलान किए हैं। इन सब में सबसे बड़ा ऐलान सरकारी बैंकों के विलय को लेकर था। इसके तहत 10 सरकारी बैंकों का आपस में विलय करके 4 बड़े बैंकों के रूप में बनाने की योजना है। विलय योजना के तहत ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का Punjab National Bank में, सिंडिकेट बैंक के साथ Canara bank, Union Bank of India के साथ आंध्रा बैंक और कॉरपोरेशन बैंक और इंडियन बैंक के साथ इलाहाबाद बैंक का विलय किया जाएगा। गौरतलब है कि साल 2017 की तुलना में कुल 27 राष्ट्रीय बैंकों के मुकाबले अब केवल 12 बैंक रहेंगे। सरकार का कहना है कि बैंकों को उनकी समान परिचालन क्षमता, उनकी पूंजी तथा तकनीकी संभवता के आधार पर मिलाया जा रहा है। विलय का मुख्य मकसद देश में वैश्विक स्तर के बैंकों का निर्माण करना है। विलय के बाद इन बैंकों के पास काफी संसाधन होंगे, जिनसे इनकी कर्ज देने की लागत भी घटेगी। बैंकों का आपस में विलय करने के बाद इनका आकार बड़ा हो जाएगा और इस प्रकार वे अर्थव्यवस्था में अचानक आने वाले किसी संकट का मजबूती से सामना कर पाएंगे।
हालांकि जानकारों का कहना है कि विलय के रास्ते में तमाम चुनौतियां भी हैं। विलय के चलते बैंकों में काम का माहौल, कर्मचारियों की पुनः तैनाती और कैरियर से जुड़े अवसर कम हो सकते हैं। विलय के शुरुआती दिनों में प्रबंधन के ऊंचे पदों पर बैठे लोगों का ज्यादा ध्यान अपने करियर पर रहेगा। ये लोग इस बात में ज्यादा मशगूल हो सकते हैं कि किसको कौन सा पद मिलेगा। ऐसे में विलय के असल मकसद से ध्यान हट सकता है। नरसिम्हन समिति ने इस बात की जरूरत तो बताई थी कि देश में बड़े और कुशल बैंक होने चाहिए, लेकिन इस बात को साफ नकार दिया था कि डूबत बैंकों का बड़े बैंकों में विलय किया जाए। बड़े बैंकिंग संस्थानों की विफलता की स्थिति में सरकार की वित्तीय स्थिरता व्यापक रूप से प्रभावित हो सकती है। कुछ विशेषज्ञों ने इन चुनौतियों का उपाय सुझाते हुए कहा है कि बैंकों के विलय के बाद उनका आकार तो बड़ा जरूर हो जाएगा, लेकिन उनकी जो मुख्य समस्या है वो गवर्नेंस की है। इसलिए बैंकिंग गवर्नेंस और प्रबंधन की दिशा में सुधार करना बहुत ही जरूरी है। इसमें बोर्ड स्तर के अधिकारियों और ऊंचे पदाधिकारियों की नियुक्ति जैसे अहम सुधार शामिल हैं। इसके अलावा बड़े बैंक होने के कारण थोड़ी सी भी वित्तीय स्थिरता बड़ा प्रभाव डाल सकती है। इसलिए केंद्रीय बैंक यानी RBI को अपनी मॉनिटरिंग और चुस्त दुरुस्त करनी होगी।
उपाध्याय जी, मैं आपसे शुरू करता हूँ। आपका पुराना bank Oriental Bank of Commerce, इसका विलय Punjab National Bank में हो रहा है। आप खुद ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स के अधिकारी रहे हैं। कृपया बताएं कि बैंकों की कार्य संस्कृति कितनी अलग होती है और दो अलग-अलग बैंक मिलते हैं तो उनकी कार्य संस्कृति में समन्वय कितनी आसानी या मुश्किल से होता है?
जी, अगर हम इस सवाल का जवाब दें तो ये देखना होगा हमारे को कि कार्य संस्कृति में जो भेद है वो तब तो बहुत था जब वर्किंग मैनुअल थी। जब से कंप्यूटराइजेशन हुआ और जो कोर बैंकिंग सॉल्यूशन है वो आया और प्रोडक्ट भी लगभग समान हो गए, तो कार्य संस्कृति में उतना भेद नहीं रह गया। वो भेद सिर्फ इस बात में है कि किस बैंक में कौन सा सॉफ्टवेयर कार्य कर रहा है। तो यदि आप देखें Punjab National Bank और ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स का एग्जाम्पल आप लें तो दोनों फिनेकल पर हैं। तो जो कार्य संस्कृति है, जैसे आपने सुबह जाके अपना ऑन करना है और जो चीज़ें आपने डाउनलोड करनी है और जिस सिस्टम पे आपने काम करना है वो बिल्कुल एक हो गया। तो उस सिस्टम की वजह से जो कार्य संस्कृति में फ़र्क आता था वो अब नहीं है,
तो मतलब ये एक समन्वय में बहुत दिक्कत नहीं आएगी, मोटे तौर पर ऐसा ऐसा हम मान सकते
बहुत दिक्कत नहीं आएगी। और जो आप अगर आप इसको ध्यान से देखें, जो ये MERGER किया गया है इसमें उन्हीं बैंकों का MERGER किया गया है जिनमें वो रेस्पेक्टिव कंप्यूटर सिस्टम्स हैं, एक सा नहीं है।
मतलब मतलब तकनीकी तौर पे समन्वय संभव आसानी से है।
हाँ, लगभग 23-24 बैंक ऐसे हैं प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर मिलाकर जहाँ फिनेकल कार्यरत है, जो कि इन्फोसिस के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है।
जी जी
कुछ बैंकों में बैंक सीएस है जो कि टीसीएस के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। तो ऐसे ही ये जो बैंकों का MERGER किया गया है उसमें ये देखा गया है कि वो उसी सॉफ्टवेयर के।
मतलब तकनीकी कॉम्पिटेबिलिटी समन्वय आसानी से हो पाए।
जी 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 जी।
बिल्कुल तिवारी जी, आपकी तरफ आता हूँ मैं। रिजर्व बैंक से करीब एक लाख छिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का ट्रांसफ़र केंद्र सरकार को हुआ है। एक दृष्टिकोण से इसे कहा जा रहा है अनधिकार चेष्टा हो गई, राहुल गांधी ने इसको चोरी की संज्ञा दी, पर एक मंत्री पीयूष गोयल जी जो भारत सरकार के महत्वपूर्ण मंत्री, उन्होंने कहा ये ठीक है। आपकी राय में हम इसे किस तरह से देखें कि सरकार ने अधिकार ले लिए या सरकार का हक है, कैसे इसको देखा जाए?
ये जब एक लाख छिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए की बात हम करते हैं तो गौरतलब यह है कि आंकड़ा अपने आप में क्या चीज़ है।
जी बिल्कुल।
तो इस आंकड़े को अगर हम एक सिमिली देना चाहें तो ये एक किस्म से हनुमान जी का विकराल रूप भी है और एक तरफ से बहुत सूक्ष्म रूप भी है, क्योंकि एक लाख छिहत्तर हज़ार करोड़ सुनने में बहुत बड़ी राशि लगती है, बट जो हमारी आवश्यकताएं उसके अनुपात में इसको अगर देखें इससे कितना फिस्कल डेफिसिट कम होगा
हम्म। जी जी।
जी।
तो एक प्रतिशत से भी कम ही आता है।
जी जी जी।
और जीडीपी के जो प्रोजेक्शंस हैं वो बारह प्रतिशत लेके किए गए हैं उन्नीस बीस के लिए।
जी जी जी।
तो इसमें जो जो मेन मुद्दा आता है वो कि खाली छिहत्तर हज़ार करोड़ का नहीं है, जो पूरा हम जो बात बाल्यकाल से अपने सुनते आ रहे हैं स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन ECONOMY का, जिसमें अभी भी जो इसका बैकग्राउंड है जिसमें कहा गया है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बढ़ावा देना है, सोलह से पच्चीस प्रतिशत करना है।
जी।
जी जी बराबर बात हो रही है।
<clears throat> जो हमारी नेशनल पॉलिसी फॉर फार्मर्स है जिसमें कहा अब, अब ये कहा जा रहा है कि कृषकों की आय दुगनी होनी है, तो वो सारी चीज़ों का सामंजस्य लेते हुए इसमें ये देखना है कि ये ये, ये इन, इन ज़रूरतों को कहाँ तक पूरा कर सकता है।
जी जी।
अब जहाँ तक पीयूष गोयल जी का कहने का सवाल है, उनकी व्यक्तिगत राय है।
जी जी।
ऐसे तो सीए जो पूर्व सीए अरविंद सुब्रमण्यम थे, उन्होंने भी उनका ये कथन था कि this is exceptionally highly capitalised RBI.
जी जी।
उन्होंने ये तक कहा था कि चार चार लाख करोड़ रुपया ट्रांसफ़र हो सकता है।
नहीं, शुरू उन्होंने किया था, ये सारी बात शुरू उन्होंने की थी।
हाँ हाँ, बट रघुराम राजन उससे इत्तेफाक नहीं रखते थे। तो ये ये उसी तरह का मुद्दा है जैसे कि अब रिजर्व बैंक का मतलब ही है जो रिजर्व का संचय करे, रिजर्व की सुरक्षा रखे। अब वो सुरक्षा कितनी हो, साधारण सुरक्षा हो, जेड प्लस कैटेगरी हो, तो तो ये एक दूसरा मुद्दा है, इसका आकलन कैसे हो कि कितने रिजर्व्स आपको सही लगते हैं।
और फिर वो भूतपूर्व गवर्नर विमल जालान साहब ने भी कहा कि कर सकते हैं ट्रांसफ़र, तो इस तरह मतलब उसको माना गया।
हाँ, तो उन्होंने उसको रैशनलाइज करके ये सारी चीज़ें कही गई हैं। अब इसमें जो जो जालान कमेटी की जो आप कह रहे हैं, उनका जो एक महत्वपूर्ण चीज़ उन्होंने ये कही है कि हम एक ऑब्जेक्टिव, रूल बेस्ड, ट्रांसपेरेंट और इस तरह की मेथडोलॉजी देना चाह रहे हैं जो अभी तक कहीं नहीं है। इंटरनेशनली कोई प्रिस्क्राइब्ड फ्रेमवर्क नहीं है बैंकिंग का।
मतलब अभी जालान कमेटी ने एक सेट फार्मूला दे दिया जिसमें डिस्क्रिशन विवेक का रोल कम हो गया, अब एक सेट फार्मूले चीज़ें चलती रहेंगी, ऐसा हम समझ सकते हैं।
अब इसको देखना होगा क्योंकि उन्होंने ये कहा है कि इसका फिर रिव्यू हो सकता है ज़रूरत पड़ने पर, बट फिलहाल के लिए उन्होंने जैसे ये ये क्लियर कर दिया है कि जो रियलाइज्ड इक्विटी है उसी से जो आप अपना जितना कॉन्टिजेंसी बफर है उसके बियॉन्ड जितना दे सकते हैं वो ट्रांसफ़र होगा।
रिव्यू जी जी।
बट जो
जितना जितना आप कमा रहे हैं उसका हिस्सा दे दें, पुनर्मूल्यांकन जो उससे जो कीमत बढ़ रही है उसका कोई हिस्सा नहीं दिया जाएगा, ऐसा मोटे तौर पे।
बट हाँ, जो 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 रिवैल्यूएशन बैलेंस है, जो कि जिसको कि उन्होंने कहा कि अनरियलाइज्ड वैल्यूएशन है, उसको उन्होंने कहा कि स्ट्रिक्टली वो ट्रांसफ़र नहीं होगा।
हाँ ऐसा जी जी। इसको मैं अपने दर्शकों की बात साफ करने के लिए ऐसा कहता हूँ कि रियलाइज इनकम का मतलब ये हो गया कि जैसे कि यहाँ हम चर्चा कर रहे हैं और इस चर्चा का हमको दस हज़ार रुपये मिल रहा है, ये तो हमारी इनकम हो गई। लेकिन मान लीजिए जिस बिल्डिंग में हम काम कर रहे हैं ये बिल्डिंग दो करोड़ की बजाय चार करोड़ की या छः करोड़ की आठ करोड़ की हो जाए तो वो आठ करोड़ का कोई फंड हम ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, लेकिन दस हज़ार जो हमने कमा लिए उसका हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं।
कमा
आसान शब्दों में मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। उपाध्याय जी, क्रेडिट सुइस नामक वित्तीय संगठन ने एक रिपोर्ट जारी की है बैंक विलय पर। इसका आशय यह है कि पुनर्गठन का स्कोप इसमें है नहीं, मतलब जैसे सरकारी बैंक ये नहीं कर सकते कि एम्प्लॉयज़ को हटा दें, एकदम से एनमास ब्रांचेस कम कर दें, तो कॉस्ट सेविंग इसमें कुछ आपको लग रही है हो पाएगी?
देखिए, एक चीज़ तो आपने बिल्कुल सही कहा कि किसी एम्प्लॉय को निकाला नहीं जाएगा, फाइनेंस मिनिस्टर ने भी कहा। लेकिन यहाँ दूसरी बात देखने वाली ये है कि जो एम्प्लॉय आप लिया करते थे हर साल आईबीपीएस के द्वारा प्रोसेस में, उसकी आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। एक तो आपका वो खर्चा बचता है। दूसरा, अगर आप Punjab National Bank, Oriental Bank और यूनाइटेड बैंक के MERGER को देखें या दूसरे बैंकों के MERGER को देखें तो जो उनकी ब्रांचेज बहुत नज़दीक में हैं, कई ब्रांचेज तो बिल्कुल आमने सामने हैं और उसमें कोई रैशनलिटी नहीं रहेगी कि उनको कंटिन्यू किया जाए, तो डेफिनेटली वो मर्ज की जाएंगी, तो उसके ऑपरेशनल कॉस्ट भी आपके कम होंगे। दूसरी बात यह है कि जब ट्रांसफ़र वगैरह का भय होता है और थोड़ा सा आदमी को कंफर्टेबिलिटी जो होती है और चेंज के लिए वो तैयार नहीं होता है, तो बहुत सारे लोग वीआरएस भी लेंगे। अगर आप देखें तो जो तीस या चालीस वीआरएस पर मंथ या इस तरीके का जो एवरेज है वो बढ़ के ढाई सौ तीन सौ के आसपास हो जाता है, तो वो उतना कम हो जाने पर वो सब खर्चा बच जाता है।
बढ़ जाए, मतलब कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि लागत बढ़ेगी नहीं, कम होने की डायरेक्शन में हम उम्मीद कर सकते, उम्मीद कर उम्मीद।
बिल्कुल बिल्कुल होगी और ज़रूर होगी।
सर एक इसमें आ, हम सब अर्थशास्त्र के विद्यार्थी रहे हैं, होता दरअसल क्या है कि कहीं से पैसा आना शुरू हो जाए तो हमारे खर्चे का हिस्सा बन जाता है। इस बार का जो रकम रिजर्व बैंक्स ने दी है सरकार को, ठीक ठाक रकम दी है, एक एंगल से कुछ कम भी कह सकते हैं, पीयूष गोयल साहब कह रहे हैं कि और ज़्यादा मिलनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा तो नहीं है सर कि इस रकम के सहारे अब सरकारें ये उम्मीद ही करें कि हर साल एक लाख पचास हज़ार करोड़, एक लाख छत्तीस हज़ार करोड़ रुपये वहाँ से आ जाए और उसका इस्तेमाल हम रोज़मर्रा के सरकारी कामकाज में कर लें, इसकी आशंका आपको दिखाई पड़ती है?
अब ये ये आशंका एकदम इसको ये ये बिल्कुल निर्मूल नहीं कही जा सकती, क्योंकि सरकार इसमें सक्रियता दिखा सकती है, क्योंकि जिस तरह की परिस्थितियां बन रही हैं और परिस्थितियों के अलावा जो RBI का एक्ट है, तो एक्ट एक्ट में इस तरह के हस्तांतरण पर कोई पाबंदी नहीं है। मतलब एक्ट इतना ही कहता है कि कैपिटल पाँच करोड़ रुपए होनी चाहिए और एलोकेशन ऑफ सरप्लस भी जो जो उनका सेक्शन सैंतालीस है उसमें भी यही कहा गया है कि इस तरह का कैपिटल ट्रांसफ़र।
है तो राष्ट्र की संपत्ति।
मतलब बंदिश पे कोई कानूनी बंदिश तो नहीं है, ट्रांसफ़र पे कोई ऐसा लीगल इंस्ट्रक्शन, लीगल बंदिश नहीं, लेकिन एक डिस्क्रिशन, विवेक वो कहता है कि रखा जाए।
अब उसमें दूसरा मुद्दा ये भी आता है कि जैसे RBI एक्ट में मतलब RBI इनकम टैक्स से एग्जेम्प्ट है, सुपर टैक्स से एग्जेम्प्ट है, उस पर कोई स्टैम्प ड्यूटी नहीं लगती बैंक नोट्स पर। तो एक जो जो इस तरह के सक्रिय बयान आ रहे हैं तो उससे ये ये अंदाज़ा लगता है कि वो ये कह सकते हैं कि इतनी छूट हमने आपको दी हुई है, तो उसके एवज में जो क्विड प्रो को होता है तो डिमांड करने में कोई वो मतलब
जी, मैं एक छोटी सी पॉइंट जी।
हर्जा नहीं, मतलब मतलब ये कि ये सक्रियता सरकार दिखाए तो इस तरह की रकम की और उम्मीद वो कर सकते हैं, ये मोटे तौर पर बात दिखाई पड़ती है।
हर्जा नहीं है।
आप कुछ कहते हैं?
मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा था कि ये पैसा अगर आप रिजर्व बैंक के पास भी रखते हैं तो रिजर्व बैंक क्या करता होगा उस पैसे का? कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करता होगा, या तो वो फॉरेन करेंसी में इन्वेस्ट करता होगा, नहीं तो गोल्ड में इन्वेस्ट करता होगा। हम बहुत ज़्यादा एक्टिव होकर तो इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाते हैं कि हम फॉरेन मार्केट में कोई स्वैप करें या कुछ करें, हम सिर्फ इसको एक डट तरीके के इन्वेस्टमेंट के तौर पे रखते हैं। गवर्नमेंट इस पैसे को प्रोडक्टिविटी में यूज़ कर सकती है, रिजर्व बैंक नहीं कर सकता। रिजर्व बैंक के पास ये पावर नहीं है कि उस पैसे वो सिर्फ उसे इन्वेस्ट कर सकते हैं गोल्ड में या बास्केट ऑफ करेंसीज में।
नहीं, आपकी बात को मैं इस एंगल से देखूं, हम ये कहें कि गवर्नमेंट उस पैसे को उत्पादक तरीके से यूज़ कर सकती है, लेकिन गवर्नमेंट का हर खर्चा उत्पादक हो ऐसा ज़रूरी भी हम नहीं मान सकते।
हाँ, लेकिन वो खर्चे में नहीं लेंगे। अगर आप देखें तो एक बिलियन डॉलर तो लोन दे दिया आपने रूस को, तो आपने कितना लिया रिजर्व बैंक से, उससे ज़्यादा तो आपने वहाँ ऋण दे दिया।
हाँ, उस पर उस उस पर हम आते हैं। एक बहुत महत्वपूर्ण मसला आता यह है कि आप सरकारी बैंक में काम कर चुके हैं, तो सरकारी बैंकों से उम्मीद ये हम करते हैं कि समाज के भले के लिए काम करेंगे। हाँ, फिर हम ये प्रेशर लगाते हैं साहब कि इसके पास नेट प्रॉफिट नहीं आता है, ये अर्निंग्स नहीं करते। अभी तमल बंदोपाध्याय बहुत बड़े इकोनॉमिक जर्नलिस्ट हैं, बिजनेस स्टैंडर्ड अखबार में एक लेख लिखा उन्होंने। उन्होंने कहा कि शिशु मुद्रा कर्ज यानी पचास हज़ार रुपये के कर्ज पे 2019 के हिसाब से शिशु कर्ज में करीब 16.2 16.2 प्रतिशत डूबत कर्ज हो गया। किशोर कर्ज 13.22 प्रतिशत डूबत कर्ज हो गया। तरुण कर्ज में थोड़ा सा कम है 9.61 परसेंट। और इसमें उन्होंने बताया कि सरकारी बैंकों में डूबत ज़्यादा हुआ है, डूब तो सरकारी बैंकों के ही हैं। PNB पे नीरव मोदी हाथ साफ करते हैं, निजी बैंक थोड़ा बचा के चलते हैं। तो आपको लगता है कि जब विलय हो जाएगा तो इस तरह की डूबत प्रवृत्तियां जो हैं, डूबने के केस कुछ कम होंगे?
जी, ऐसा बिल्कुल नहीं लगता है, लेकिन यहाँ पर हमको ये बात देखनी होगी कि यदि पब्लिक सेक्टर बैंक का पैसा डूबता है इस तरीके के छोटे लोनों में, तो उसको दूसरे तरीके से अगर आप देखें कि ECONOMY को रिवाइव करने के लिए कुछ तो ये भी बात कहते हैं कि आप डायरेक्ट पैसा दीजिए, कैश दीजिए, हेलीकॉप्टर मनी कहते हैं इस तरीके से कि आप डायरेक्ट दे दीजिए ताकि वो खर्च करें।
जी।
तो बड़ी अच्छी बात है कि अगर हम पचास हज़ार एक लाख रुपया किसी आदमी को काम करने के लिए दें, अगर वो डूब भी जाए तो कम से कम उस हेलीकॉप्टर मनी से बेटर, पहली बात तो कि कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं उसने कुछ सीखा होगा।
ओके
पंद्रह सोलह परसेंट अगर उसमें डूब भी जाए तो कोई बुराई नहीं है, क्योंकि क्योंकि बजाय इसके कि हम डायरेक्ट उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र करें और ECONOMY को रिवाइव करने की कोशिश करें, क्यों ना उससे कहें कि तू ले पचास हज़ार कुछ धंधा कर, उसमें चौदह पंद्रह परसेंट खराब हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं।
ओके ओके
और वो पैसा फिर अल्टीमेटली गवर्नमेंट ही देती है कैपिटल के तौर पर, एक लाख करोड़ डेढ़ लाख करोड़ रुपया जो है साल भर में प्लान करते हैं और देते हैं बैंकों को। तो एक्चुअली में ये गवर्नमेंट पैसा दे रही है जनता के पास, वो हेलीकॉप्टर मनी के थ्रू ना दे के आपको इस तरीके से दे रही है कि आप कुछ काम भी करें, कुछ ECONOMY को रिवाइव करें, क्योंकि खर्चे के बड़े बिना ECONOMY तो रिवाइव करेगी नहीं।
जी बिल्कुल।
तो चिंता का विषय तो है, लेकिन बैंकों का सिर्फ कार्य ये नहीं है कि वो जो लोन दें और वो हंड्रेड परसेंट रिकवर हो जाए, कुछ ना कुछ तो उसमें ख़राब हो ही सकता है।
इसमें एक महत्वपूर्ण सवाल तिवारी जी आता है, और ये सवाल थोड़ा सा पॉलिटिकल ECONOMY का सवाल हो जाता है कि चुनी हुई सरकार का जिम्मा होता है कि हर चीज़ पे उनकी जवाबदेही होती है। महंगाई हो गई तो जवाब दो, चीन का हमला हुआ तो जवाब दो। रिजर्व बैंक को चुनी हुई बॉडी तो है नहीं, रिजर्व बैंक अपने आप में एक ऑर्गेनाइजेशन है।
रिजर्व बैंक पूरी तौर पर सरकार के हाथ में भी नहीं है। हम देखते हैं अमेरिका और जर्मनी में रिजर्व बैंक अपने आप में, सेंट्रल बैंक अपने आप में पावरफुल स्ट्रक्चर्स होते हैं, अपने आप में सत्ताएं होते हैं वो। आपकी राय क्या है, भारत जैसे देश में केंद्र बैंक को बिल्कुल एक इंडिपेंडेंट सत्ता होना चाहिए जैसे कि अमेरिका या जर्मन में है, या इसका जो ये फॉर्मेट है ये ठीक ठाक है?
अब जो हर हर देश का जो सेंट्रल बैंक है अपनी अपनी परिस्थितियों में इवॉल्व हुए हैं, तो उनमें कोई तुलनात्मक अध्ययन हो नहीं सकता है कि कि जैसे जैसे हम यू यूएस के जब फेड की बात करते हैं तो उनके यहाँ कोई एक वो सेंट्रल बैंक एक नहीं है, उसमें बारह रिजर्व बैंक हैं उनके, और हर रिजर्व बैंक अपने आप में इनकॉर्पोरेटेड है, तो वो फेडरल रिजर्व सिस्टम कहलाता है।
जी। ओके ओके। जी जी। जी।
जैसे हमारे यहाँ एक सेंट्रल बैंक है और वो ये एक मिथ है कि हमारे यहाँ सेंट्रल बैंक इंडिपेंडेंट है या ऑटोनोमस है, क्योंकि इस पर बहुत किस्से कहानियाँ भी हुए हैं, जैसे जिसमें फेमस किस्सा जब शुरू से अगर हम याद करें बीके नेहरू की जो एक पुस्तक रही है कि नाइस गाइज फिनिश सेकंड, जिस पे उन्होंने खुद ये कहा है कि मोरारजी देसाई ने उनको पेशकश करी थी कि क्या आप RBI का गवर्नर बनना चाहेंगे, और उन्होंने ये कहा था कि नहीं, क्योंकि ऑटोनॉमी नहीं है, और उनका अपना जो अनुभव ये था कि वो कहते थे एज जॉइंट सेक्रेटरी मैं RBI को इंस्ट्रक्शन देता था, तो वो नहीं चाहते थे ये चीज़ उनके उनके अपने ऊपर ये लागू हो, तो वो कहते हैं मैंने मना कर दिया और मैं चाहता था कि अगर डिप्टी चेयरमैन प्लानिंग कमीशन का पद खाली नहीं है तो मैं इसे कंसिडर करूँगा, हालांकि वो बने नहीं।
जी। जी जी जी। हम्म
उसके बाद रेड्डी साहब, why we Reddy साहब का फेमस जो इन्होंने जर्नलिस्ट को कहा था कि कि RBI has full autonomy and I have the permission of my finance minister to tell that to you. तो तो इस तरह की ये बातें रही है और और उत्तरोत्तर सरकार की पकड़ जो है मजबूत होती है ये रिजर्व बैंक पर। जैसे हम एक्ट को भी अगर देखें तो जैसे कॉम्पोजिशन जो है तो उसमें 21 डायरेक्टर्स में से 16 नॉमिनेटेड हैं, केवल पांच अपॉइंटेड हैं, और रिजर्व बैंक के गवर्नर को सरकार कभी भी हटा सकती है, गवर्नर डिप्टी गवर्नर को, सेंट्रल बोर्ड कभी भी सुपरसीड हो सकता है।
हाँ तो
तो उस तरह की इंडिपेंडेंस हमारे सिस्टम में नहीं है। जैसे वारंट ऑफ प्रेसिडेंस है उसमें डिप्टी गवर्नर, RBI गवर्नर कहीं नहीं फिगर करता है, और ब्यूरोक्रेसी जो है पूरी तरह से स्टेटस कॉन्शियस होती है, प्रोटोकॉल को ऑब्जर्व करती है, तो
जी बिल्कुल। मतलब मोटे तौर पर आप कह सकते हैं रिजर्व बैंक आफ इंडिया Bharat सरकार के कार्य क्षेत्र से बाहर नहीं है और उसकी अथॉरिटी से बाहर नहीं है। अंततः जो केंद्र सरकार चाहती है वो करवा ही लेती है।
करवा ही ले। जैसे इसमें जब हम मॉनेटरी इकोनॉमिक्स भी पढ़ते थे तो उस समय भी ये यहाँ पे एक जब एस बी गुप्ता जो हैं जिनकी एक मॉनेटरी इंस्टीट्यूशन पे जो है, तो उस पर भी उन्होंने ये क्लियर किया हुआ है कि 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 भारत में जो मॉनेटरी अथॉरिटी है खाली RBI नहीं है, RBI plus सेंट्रल गवर्नमेंट, because उसका मेन कारण यही है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट की डेफिशिट फाइनेंसिंग है उस पर RBI का कोई अख्तियार नहीं है, जितनी डेफिशिट फाइनेंसिंग चाहेगी सरकार करेगी।
सूरज भान गुप्ता की बड़ी ऐतिहासिक किताब है, ऐतिहासिक किताब
तो एफआरबीएम एक्ट इसीलिए इनैक्ट किया है, बट वो भी विफल ही हुआ है।
मोटे तौर मोटे उतना कामयाब नहीं हुआ। एक चीज़ इसमें महत्वपूर्ण मैं आता हूँ इसमें कि इंडियन बैंक का डूबत कर्ज अनुपात सिर्फ 3.8 प्रतिशत है, इलाहाबाद बैंक का 5.2 प्रतिशत है, मतलब दोनों की सेहत में बहुत फ़र्क है।
जी जी
एसोचैम क्राइसिल की एक स्टडी के हिसाब से यह है कि साहब अब मार्च 2020 में डूबत कर्ज जो है वो कम हो जाएगा, नौ लाख दस हज़ार करोड़ रह जाएगा। इससे पहले ये नौ लाख चालीस हज़ार करोड़ था 2019, हाँ तो कम हो जाएगा।
बिल्कुल, आठ परसेंट के आसपास रह जाएगा, ग्यारह साढ़े ग्यारह परसेंट।
तो ये जो एक बैंक में बहुत ज़्यादा है डूबत कर्ज, एक बैंक में बहुत कम है, तो इस विलय से क्या आपको लगता है डूबत कर्ज में कमी आ जाएगी, वित्तीय सेहत में इम्प्रूव हो जाएगा, कैपिटल का साइज बढ़ने से कुछ वित्तीय सेहत इम्प्रूव हो जाएगी?
जी ऐसा है, जिसने पैसे बैंक के मारे हुए हैं वो नोटिस उसको चाहे इंडियन बैंक भेजो, चाहे इलाहाबाद बैंक भेजो, चाहे स्टेट बैंक भेजो, चाहे PNB भेजो, उसका स्टेटस वही रहता है। तो किसी बैंक के बड़े हो जाने से रिकवरी हो जाएगी, इसको इस तरीके से तो माना नहीं जा सकता है।
ओके सर,
लेकिन एफिशिएंसी के तौर पर यह हो सकता है कि जब आदमी फील्ड में जा रहा है, वहाँ तीन लोन है, पहले PNB वाला भी है, यूनाइटेड बैंक का लोन भी है और ओरिएंटल बैंक का भी, तो कम से कम उस समय की बचत होगी उसकी रिकवरी में। नंबर पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, ये परसेंटेज जो है आप देखते हैं एनपीए की, ये परसेंटेज निकाली जाती है टोटल एडवांसेस से।
ठीक, बिल्कुल
तो किसी बैंक का कितना एडवांस है उसका कितना परसेंट है, एक तो परसेंटेज आप उसको क्वालिटेटिव ना लेके क्वांटिटेटिव माने।
जी,
दूसरी बात ये, इन दो केस में जो आपने बताया, इसमें जो मुख्य बात ये थी कि इन दोनों का जो सॉफ्टवेयर सिस्टम है वो एक है, इसलिए कहीं और MERGER का इसमें नहीं लिया जा सकता था, क्योंकि हाँ जी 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 जिस पे चलते हैं ये वजह थी।
ओके, मतलब ये इसका तकनीकी वजह बस से एक साथ जाना है। जी मैं समझ गया। सर एक मसला फिर पॉलिटिकल ECONOMY का आपके सामने लेकर आता हूँ मैं। ममता बनर्जी मुख्यमंत्री वेस्ट बंगाल, उन्होंने कहा कि तमाम बैंकों का जो विलय हुआ है उसके जरिए बंगाल को बैंकिंग से विमुख करने की साजिश है, ऐसा उन्होंने कहा। और उन्होंने उदाहरण दिया कि कलकत्ता में दो बैंकों का मुख्यालय रहा है। कलकत्ता मुख्यालय का एक बैंक इलाहाबाद बैंक, इसका विलय हुआ इंडियन बैंक के साथ। कलकत्ता बैंक का, कलकत्ता मुख्यालय का दूसरा बैंक है यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया, इसका हुआ Punjab National Bank के साथ। सवाल ये है कि तकनीक जब भौगोलिक दूरियों को, सीमाओं को ख़त्म कर रही है, ऐसी सूरत में ममता जी का ये कहना कि साहब बंगाल को विमुख किया जा रहा है, इसमें कितनी राजनीति, कितना अर्थशास्त्र?
नहीं, अब ये तो आपने शुरुआत में ही कहा है, ये सवाल ही पॉलिटिकल ECONOMY, रियल पॉलिटिक का है, और जो जो इस हकीकत को हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते, क्योंकि वस्तुतः पॉलिटिकल ECONOMY ही हावी रहती है और उनकी जो पीड़ा है वो बहुत स्वाभाविक है, क्योंकि इलाहाबाद बैंक जो है वो कोलकाता बेस्ड है, उसका विलय हुआ है।
जी जी, मैं उसी उसी का जी बिल्कुल,
जो एंकर बैंक है चेन्नई बेस्ड में,
इंडियन बैंक,
इंडियन बैंक,
इंडियन बैंक, वो एंकर बैंक उस इसके लिए MERGER के लिए है।
जी जी सर सर
बट उसके साथ ही ये भी हकीकत है कि Indian Overseas Bank, Bank of Maharashtra, Punjab and Sind Bank, उनका विलय नहीं हुआ है,
वो छोड़ दिए गए,
यूको बैंक,
उनको रीजनल फोकस का ये कह के छोड़ दिया गया है।
यूको बैंक को भी।
तो उससे, हाँ, तो उससे ये सिद्ध होता है कि ममता बनर्जी के बयान से खुद ही ये सिद्ध हो जाता है कि हर स्तर पर बैंकों पर राजनीति का और राजनीतिज्ञों का इंटरफेरेंस है। और दूसरी दूसरी ओर ये भी सिद्ध होता है कि बैंकों का जो विलय है वो भी किसी न किसी तरह से राजनीति से प्रेरित या प्रभावित है। तो वो पॉलिटिकल ECONOMY यहाँ पे अपने आप में बहुत स्पष्ट हो जाती है।
पूरी तरह से काम पूरी तरह काम कर रहे हैं।
और फिर जब हम टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं कि टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशंस अपनी जगह हैं, बट जब हम देश की बात करते हैं तो आइडेंटिटी उसमें बहुत इंपॉर्टेंट है।
हाँ, ये बंगाल का या चेन्नई का या
हाँ, तो बैंक में भी वो टेक्नोलॉजिकल MERGER एक चीज़ है, आपने सॉल्यूशन दे दिए, बट सारी बात अल्टीमेटली डेमोक्रेसी में आइडेंटिटी की होती है कि व्यक्ति की आइडेंटिटी, उसके प्रदेश की आइडेंटिटी, तो वो भी महत्वपूर्ण प्रश्न है।
पहचान। इस मसले पे आगे विस्तार से बात करेंगे। आ, मुल्क में बेरोजगारी, रोजगार को लेकर चर्चा जी लगातार हो रही है और हालांकि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने आश्वासन दिया है किसी की नौकरी नहीं जाएगी, मगर एक आंकड़ा मेरे सामने है। मार्च 2019 में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के कर्मचारियों की कुल तादाद two lakh fifty seven thousand two hundred fifty two थी। इसके पिछले साल इसकी तादाद थी two lakh sixty four thousand zero four one, यानी कि रोजगार अवसर कम हो रहे हैं। तो चलिए सीतारमन जी की बात मान ली, नौकरी नहीं जाएगी, लेकिन फ्यूचर में जो रोजगार आ सकते थे कहीं ना कहीं वो इन्फ्लुएंस हो रहे हैं। तो ऐसे सीन में जब हम मान के चल रहे हैं क्वालिटी वाइज रोजगार कम हो रहे हैं, तो बैंकों के विलय का भविष्य के रोजगार पर क्या असर आपको दिखाई पड़ता
देखिए, हम जब हम बैंकों के भविष्य की बात करते हैं और एम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं तो हम कहीं ना कहीं अपने आप को सिर्फ पब्लिक सेक्टर बैंक तक सीमित कर रहे हैं, जो कि उचित नहीं है।
है? जी
लगभग स्मॉल, आप देखें कि स्मॉल फाइनेंस बैंक भी हैं इस देश में और पेमेंट बैंक्स भी हैं, लोकल एरिया बैंक्स भी हैं। कल की न्यूज़ है कि गवर्नमेंट लाइसेंसेस इशू करने जा रही है स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए, तो वहाँ रोज़गार की वृद्धि होगी।
बिल्कुल,
उन स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए पेमेंट बैंक भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आप ये बहुत जल्दी देखेंगे कि पेटीएम बैंक और एयरटेल बैंक जो कि पेमेंट बैंक हैं, वो जल्दी अपने आप को स्मॉल फाइनेंस बैंक के रूप में अपने आप को लेके आएंगे। तो जो बैंकिंग में जो व्यवस्था है जिसमें कि आपने एक सुविधा लेनी है, उसको देने वाला जो आपका एम्प्लॉय है उसकी संख्या में कमी नहीं आएगी, लेकिन पब्लिक सेक्टर बैंक की बजाय वो कहीं ना कहीं प्राइवेट सेक्टर में इंक्रीज होगा। तो ओवरऑल जो एम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन है उसमें कोई बहुत ज़्यादा परिवर्तन आने की संभावना नहीं है।
आपको
लेकिन ये पाँच परसेंट जी डी पी और फाइव ट्रिलियन ECONOMY और ये जो चैलेंजेस, मैक्रो इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं, उसकी वजह से बैंकों पर भी फ़र्क पड़ेगा। अगर ऑटो में डाउनवर्ड है तो ऑटो वाले बैंक में नहीं जा रहे हैं तो बैंक में उतने एम्प्लॉयज़ की जरूरत नहीं है, वो सब अफेक्ट, लेकिन MERGER से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
मतलब वो रोजगार यहाँ ना आके कहीं और जाएगा, लेकिन MERGER स्पेसिफिक हम कह सकते हैं।
ECONOMY अगर कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो तो सब पे फ़र्क पड़ेगा, बैंकों पे भी पड़ेगा, लेकिन MERGER की वजह से कोई एम्प्लॉयमेंट कम होगा ऐसा नहीं है, और बैंकिंग में ओवरऑल कोई एम्प्लॉयमेंट कम होगा ऐसा नहीं है।
जी जी जी, ऐसा आपको दिखाई,
अगर आप बिल्कुल सिचुएशन को सेम मान के चलें तो मेरी सिर्फ यही कहना था आपसे कि small finance bank, payment bank और इस तरीके के बैंकों का बिजनेस काफ़ी बढ़ रहा है और वहाँ रोजगार आ रहा है।
वहाँ नए रोजगार आएंगे। एक सवाल तिवारी जी है कि मोटे मोटे सवाल मैनेजमेंट का कॉमन सेंस का सवाल है कि मान लीजिए एक बड़े लालाजी बिजनेसमैन हैं, उनकी चार दुकानें अलग अलग चल रही हैं और एक्स दुकान में बढ़िया काम नहीं हो रहा, वाई में बढ़िया काम नहीं हो रहा, जेड में बढ़िया काम नहीं हो रहा, उन्होंने कहा साहब चारों को मिला के एक कर दो। लालाजी वही रहे, मैनेजमेंट वही रहा, दुकानें एक हो गई। यहाँ हम बात कर रहे हैं सरकार लालाजी है, जैसा वो काम कर रही थी, तो जब ऊपर का मैनेजमेंट कोई चेंज ना हो, दुकानें सब मर्ज हो जाएं, तो मैनेजमेंट और ओनरशिप के चेंज के बगैर क्या कोई आपको रियल इफेक्टिव चेंज दिखाई पड़ता है मैनेजमेंट स्टाइल में और स्ट्रक्चर में?
विलय के और प्रबंधन का जहाँ तक प्रश्न है तो इसका भी एक पूरा इतिहास जो है उस पर हमें नज़र डालनी पड़ेगी। इसको अगर समझना है
जी स्वागत।
जी,
तो तो ये पूरा जो बैंकिंग सेक्टर का रिफॉर्म जब जब लिबरलाइजेशन का दौर आया तब से स्टार्ट हुआ नब्बे के दशक में, तो नरसिम्हन कमेटी ने जो रिपोर्ट दी तो वो पूरी एक विस्तृत रिपोर्ट है, लेकिन जिसका कि उल्लेख उसके बाद में नहीं मिलता।
उसी के बेसिस पर है।
इसमें भी जो विलय की बात करी, जो वित्त मंत्री का जो प्रेजेंटेशन था वो पाँच ट्रिलियन डॉलर ECONOMY के बैकग्राउंड से स्टार्ट हुआ, तो वो आंकड़ा एक अपनी जगह है, लेकिन नरसिम्हन कमेटी ने जो विस्तृत एक दायरा दिया जिसमें उन्होंने पूरे इसको एग्जामिन किया कि क्या कारण है कि बैंक्स की प्रॉफिटेबिलिटी इरोड हो रही है, एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी के इश्यूज़ हैं, जो डायरेक्टेड इन्वेस्टमेंट है, ये इंटरफेरेंस के अलावा जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस, एडमिनिस्ट्रेटिव, ब्यूरोक्रेटिक ये रहता है, उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि जो जो पहले था कि statutory liquidity ratio, cash reserve ratio बहुत हाई थे, तो ग्रेजुअली वो कम किए गए हैं, तो वो वो पूरे उस परिवेश में इसकी इसको देखने की ज़रूरत है।
जी हाँ हाँ हम कम कर जी
फिर उसमें ये भी एक था कि उन्होंने ये स्पष्ट किया था कि डुअल कंट्रोल जो बैंक्स पे है, जो बैंकिंग डिवीज़न का और RBI का रहता है, तो वो पूरी तरह से ख़त्म हो, केवल RBI जो है बैंकिंग रेगुलेटर हो, तो जो पूरी तरह से अभी तक नहीं हो पाया है, माना गया है बट वो इंटरफेरेंस है अभी भी।
जी माना गया
हो रहा है, ओके।
तो उनको हम ये करके कि भाई ये नहीं है, तो वो वो सारी चीज़ें प्रभावित करते हैं बैंकिंग प्रणाली को। तो जैसे उसमें उन, उनका जो मेन ये थी रिकमेंडेशन कि हमारे पास MERGER के बाद केवल तीन चार बैंक हों जो इंटरनेशनल प्रेजेंस के हों, आठ दस नेशनल लेवल के बैंक्स हों,
जी जी
बिल्कुल, और वो लोकल एरिया बैंक
बाकी छोटे लोकल एरिया बैंक्स हों। बट आज भी हमारे पास करीब करीब 200 से ज़्यादा शेड्यूल्ड बैंक्स हैं।
जी जी जी
तो तो प्रबंधन में जहाँ तक ये कह रहे हैं तो ये इसकी जो अंक गणित है वो एक चीज़ है MERGER की, कि आपने मर्ज कर दिया इसको इससे किस आधार पर, लेकिन अंक गणित के साथ उसमें बीज गणित, रेखा गणित वो सब भी हैं।
वो अभी वो सवाल सुलझाने बाकी हैं अभी।
तो वो अगर आप पूरा आर्किटेक्चर, तो वो आर्किटेक्चर अगर नहीं ध्यान में रखेंगे तो वो परेशानियां रहेंगी, क्योंकि ये ये MERGER खाली इसी का नहीं, उसके पहले एयर इंडिया, इंडियन एयरलाइंस का MERGER है, अभी पीएफसी आरईसी का MERGER है, तो वो समस्याएं सब में एक सी हैं।
तो हाँ, तो सिर्फ मतलब कहने का आशा है कि MERGER से ही चीज़ें सॉल्व नहीं होती, प्रबंधक स्ट्रक्चर और पूरे ऊपर से नीचे लेवल पे चीज़ों को सॉल्व करना पड़ेगा। सर ने बात की कमेटी की, मैं याद करता हूँ 1991 में नरसिम्हन वन कमेटी आई थी, 1998 में नरसिम्हन टू कमेटी आई थी, उसके बाद 2014 में पीजे नायक कमेटी आई थी। इन तीनों कमेटी का मूल स्वर ये था कि बैंक्स कम हो, और अभी रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर सुब्बाराव साहब ने नई डिबेट छेड़ दी इंडियन एक्सप्रेस में आर्टिकल लिख के कि अब बैंकों में सरकार का दखल न्यूनतम हो और मेजोरिटी से उसको लेकर नीचे आया जाए। मतलब वो कहना ही चाह रहे हैं कि बैंक में सरकार नहीं होनी चाहिए। आपकी राय, आपकी राय क्या है?
हाँ, बिजनेस में नहीं हो, नहीं वो वो बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि समय बदलता है तो उसके हिसाब से आपको बदलना होता है। आप देखें तो एक बहुत, बहुत लंबी प्लानिंग चली है, ये नहीं है कि नरसिंहम कमेटी रिपोर्ट को भुला दिया गया हो या अंदर खाने उसमें कुछ काम ना हुआ हो, लेकिन इसमें समय लगता है और पॉलिटिकल विल की आवश्यकता होती है जो कि इस सरकार में नज़र आती है। अगर आप देखें तो एस एल आर साढ़े अड़तीस परसेंट से घट के इस वक्त नाइनटीन परसेंट के आसपास आ चुका है। इसके अलावा जो एक अगर आप इसका ग्राउंड वर्क देखें MERGER का, तो सारे बैंकों को लिस्ट कराना पहली आवश्यकता रही, क्योंकि लिस्टेड एंटिटी में MERGER जो है वो आसान होता है। आप लिस्टेड एंटिटी में अनलिस्टेड एंटिटी को जब आप मर्ज करते हैं तो बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन उसमें आते हैं। तो इस वक्त जो बैंकों का MERGER हो रहा है उसमें खास बात यह है कि एक स्वैप रेशियो के हिसाब से सब लिस्टेड एंटिटी हैं, तो वो MERGER बहुत सुगम हो रहा है। इस लिस्टेड एंटिटी को बनने में अगर आप देखें तो टू थाउजेंड में शुरू हुआ, धीरे धीरे करके वो ये बैंक लिस्ट हुआ, फिर वो बैंक लिस्ट हुआ, फिर मार्केट की कंडीशंस के हिसाब से तो लिस्टिंग जो था वो भी एक तरीके की प्रोसेस थी। तो you can stop an idea उस टाइम हैज़ कम। अब हो गया है इस बात के लिए कि गवर्नमेंट जो है वो अपना इंटरफेरेंस बिजनेस में कम करे, सिर्फ रेगुलेटर के तौर पे काम करे। आज एयर इंडिया से निकलना चाहते हैं, जेट एयरवेज डूबता है डूब जाए, किंगफिशर डूबता है डूब जाए, इंडिगो आगे चलता है चले, विस्तारा चलता है चले, लेकिन उनको एयर इंडिया चलाने की कोई आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। इसी तरीके से बैंकों में उनका जो अधिकार है उसको कम करने की बात जो कही गई, आसानी से तो खैर नहीं मानी जाएगी क्योंकि कंट्रोल छोड़ेगी नहीं गवर्नमेंट, क्योंकि अभी हमारी जो व्यवस्था, हम एक डेवलप्ड ECONOMY नहीं है, डेवलपिंग ECONOMY है, तो हमें
मतलब लाइन सुब्बाराव साहब की कमोबेश फॉलो की जाएगी, सरकार बैंकिंग से अपने हाथ कम करेगी या खींचेगी। दूसरे ही रिजर्व बैंक गवर्नर हुए साहब why we Reddy, ये भी बड़े मुखर गवर्नर हुए हैं। इन्होंने विलय पे दो बातें कही। एक तो ये कि बैंकों के विलय से गवर्नेंस के मसले नहीं सुलझेंगे, मैनेजमेंट के मसले सुलझने की अलग तरकीबें हैं। दूसरा उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण बात की, दुनिया भर में जितने बैंकों के विलय हुए हैं उसमें से आधे विलय नाकामयाब हुए हैं, पर इसमें एक पॉजिटिव है कि आधे विलय कामयाब भी हुए हैं। विलय पर रेड्डी साहब की राय से आप कितना सहमत हैं, कामयाब या नाकामयाब, भारतीय कॉन्टेक्स्ट में क्या आपको संभावना दिखाई पड़ती है?
तो इसमें तो उनसे सहमति पूर्णतया सहमति करनी पड़ेगी, क्योंकि विलय कोई, उसको हम ये नहीं कह सकते विलय कोई रामबाण है कि विलय कर दिया और सारी समस्याएं उससे निपट जाएंगी।
जैसे जब जब ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस हुई थी तो उस समय भी ये मुद्दा बहुत उभर के आया था कि बड़े फाइनेंशियल जो इंस्टीट्यूशंस हैं, बड़े बैंक्स हैं, तो वो सिस्टमिक रिस्क पोज करते हैं पूरी अर्थव्यवस्था को। तो फिर से वो जो स्मॉल इज़ ब्यूटीफुल वाला डिबेट है वो एक बार उभरा था। तो अब उसमें क्योंकि ये सारे इसमें ये है कि कोई आपके पास ऐसा कोई कट ऑफ या बेंचमार्क या एक्सेप्टेड प्रैक्टिस नहीं है कि आपने इसको मान लिया और समस्याएं हल हो जाएंगी। और हमारा जो जहाँ तक भारतीय कॉन्टेक्स्ट है तो हमारे ये बैंकिंग से हट के बहुत सारे दूसरे मुद्दे हैं जिस पर कि वो चाहे एसेट लायबिलिटी मिसमैच हो, जो डेवलपमेंट बैंक्स की आवश्यकता है उस पर काम करने की ज़रूरत हो, तो वो सारे मुद्दे इसी पे आ जाते हैं कि विलय से ये ये चीज़ें नहीं सुधरेंगी। जो जैसे हाई कॉस्ट ऑफ ECONOMY की बात अब हो रही है कि भाई हमारे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ही बढ़ रहा है, तो एशियन कॉम्पिटिटर्स के सामने हम कम आके जा रहे हैं। तो वो सारे मुद्दे हैं जिन पे वो जो सारे समग्र ढंग से देखने को जो स्ट्रक्चरल इश्यूज़ हैं, बात उस पर आके अटक जाती है। तो ये साइक्लिकल इश्यूज़ और स्टिमुलस की ज़रूरत जब हम कहते हैं तो ये छोटे मोटे चीज़ें तो हल हो सकती हैं इससे, बट पूरे कॉन्टेक्स्ट में जो आधारभूत जो उसकी बात हम करते हैं कि संरचना सुधरे और हम डेवलप्ड जो बैंक्स हैं उन, उनकी ओर अग्रसर हों, तो उसमें अभी काफ़ी सारी खामियां हैं।
काम बाकी है।
जी, मैं इसमें एक छोटी सी चीज़ ऐड करना चाहता था कि ये बोर्ड ड्रिवन विलय नहीं है, ये तो गवर्नमेंट के द्वारा फोर्स्ड विलय है एक तरीके का।
हाँ, मालिक हैं वो तो उन्होंने कह दिया करो आप।
मालिक है, उन्होंने कह दिया तो हो गया तो हो गया। लेकिन एक मुख्य कारण और है जो शायद छूट ना जाए कि जिसकी जो विलय के लिए आवश्यक है वो है कैपिटल अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी।
जी।
जिस वक्त आपने अभी करेंसी का बहुत सारा फ्लो जो आपने रोका हुआ है, कैपिटल अकाउंट में अभी रुपये हमारा फुली कन्वर्टेबल नहीं है। ये और ये एक आवश्यकता है आने वाले समय में। हालांकि काफ़ी लंबे समय से तारापुर कमेटी की रिपोर्ट के और उसके बाद से हम सोचते हैं कैपिटल कंट्रोल्स को हटाया जाए, लेकिन अभी इंडिया में कैपिटल कंट्रोल्स नहीं हटाए गए हैं, इसलिए हम एक डेवलप्ड ECONOMY भी नहीं है। लेकिन यदि हम उस रास्ते को खोलते हैं जिसके द्वारा हम फॉरेन फ्लो को निर्बाध रूप से आने और जाने के लिए अलाउ करते हैं, इन that case जहां वो पैसा आके रखा जाएगा जिन इंस्टीट्यूशन में, उनकी एएलएम बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो सकती है, क्योंकि अचानक से कहीं एसेट लायबिलिटी मतलब डिपॉजिट और जो एडवांसेज हैं उनके, जैसे किसी बैंक के पास कोई पैसा आता है तो उसको वो लेंड कर देता है, तो अचानक से अगर मैं कैपिटल कंट्रोल्स को हटा रहा हूँ तो बाहर से बहुत सारा पैसा बजाय स्टॉक मार्केट में आने के, इस वक्त स्टॉक मार्केट में अलाउड है, तो जितना फॉरेन इंस्टीट्यूशन का इन्वेस्टमेंट है वो स्टॉक मार्केट में आता है और उसके द्वारा वो रुपये में निवेशित होता है।
एएलएम का मतलब एसेट लायबिलिटी मैनेजमेंट,
तो क्यों ना हम उनसे कहें कि आप सीधा बैंक में डिपॉजिट करा दीजिए। तो आप देखिए कोई आदमी बाहर से मिलियंस ऑफ डॉलर्स भेज सकता है स्टॉक मार्केट में, लेकिन मिलियन ऑफ डॉलर की एफडी क्यों नहीं करा सकता? क्योंकि कन्वर्टेबल नहीं है। तो अगर मैं टेन मिलियन डॉलर की, ट्वेंटी मिलियन डॉलर की, वन बिलियन डॉलर की एफडी कराना चाहूँ किसी बैंक में, और किसी वजह से कि रुपए की अप्रिसिएशन डेप्रिशिएट हो रहा है रुपया, और मैं नेक्स्ट डे कहूँ कि मेरा तोड़ दीजिए आप एफडीआर जैसे आप आम आदमी का तोड़ते हैं, तो आप तो उस पैसे को लेंड कर चुके, वापस कहाँ से लाएंगे? तो ऐसी स्थिति में आईसीआईसीआई बैंक हो, स्टेट बैंक हो, PNB हो, ये तो संभाल सकते हैं क्योंकि उनके एसेट लायबिलिटी का साइज बड़ा है।
बड़े बैंक, बड़े
तो वो उस फ्लो को एक, जैसे कि अगर माना मैं नदी में से पानी छोड़ रहा हूँ तो बांध को मजबूत होना ज़रूरी है। तो बैंकों को बड़ा किया गया है कैपिटल कंट्रोल्स को और ईज करने के लिए, ताकि जो बाहर से फॉरेन का जो इन्वेस्टमेंट आए या जाए तो हमारे बड़े बैंक उसको संभाल।
आपकी बात को मैं यूँ समझता हूँ कि विदेश से निर्बाध विदेशी निवेश का प्रवाह को संभालने के लिए हमारी तैयारियां मजबूत होनी चाहिए, संस्थागत तैयारियां मजबूत होनी चाहिए।
अभी नहीं है, अभी
उसी कड़ी में हाँ बैंक बड़े होंगे तो उसको हम संभाल पाएंगे।
तटबंध मजबूत होने चाहिए, उनको बैंक ही कहते हैं। एनालॉजी के तौर पर आप देखें तो पानी आए तो बैंक मजबूत होना चाहिए।
मैं समझ गया आपकी बात। एक डिबेट अक्सर चलती है साइज़ को लेके। एक डिबेट है बात की सर ने, स्मॉल इज़ ब्यूटीफुल, और एक हम सब अर्थशास्त्र के विद्यार्थी हैं, बिग चीज़ें होती हैं तो स्केल ऑफ इकोनॉमीज हमको मिलता है जितना हम ज़्यादा काम करते हैं। हिंदू अखबार में 6 सितंबर 2019 को एक डिबेट चल रही है, उसमें प्रोफेसर साहब हैं I am Ahmedabad के टी राम मोहन, उन्होंने कहा Punjab National Bank दो बैंकों के साथ विलय कर रहा है, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया। फिर भी Punjab National Bank का साइज़ विश्व के 50वें सबसे बड़े बैंक के साइज़ का करीब एक तिहाई ही हो पाएगा। तटबंध बड़े कर लिए हमने, सारी जुगत लगा ली, उसके बाद भी हम करीब एक तिहाई हो पा रहे हैं 50वें सबसे बड़े बैंक का। तो मतलब है कि हमारी अभी कोशिशें उतनी उस लेवल तक नहीं पहुंच रही हैं। भारत में सर बड़े बैंक विकसित क्यों नहीं हो पाए, आपकी राय क्या है, क्यों नहीं हो पाए?
इसमें हम फिर फिर उसी मुद्दे पर पहुंचते हैं कि वो खाली बैंकिंग का सवाल नहीं है।
ओके,
सवाल जो पूरा जो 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 फाइनेंशियल सिस्टम है, फाइनेंशियल इंटरमीडिएशन का सिस्टम, फाइनेंशियल मार्केट्स, तो वो वो सारी चीज़ों को एक साथ बढ़ाने का, उनकी पूरी एफिशिएंसी का है। और PNB या किसी बैंक के वृद्धि को खाली आइसोलेशन में हम नहीं देख सकते कि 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 उसमें जैसे जो जैसे हम यूएस से अगर कंपेयर करें कि बिल मार्केट, बॉन्ड मार्केट, वो वो सारी चीज़ें अभी हमारे यहाँ उस तरह से डेवलप होनी है।
अभी तो बहुत शुरुआती स्टेज में
तो तो खाली बैंक अपने आप में बड़ा होने से एक एक बड़ा स्तर प्राप्त कर लेगा। और फिर उसमें दूसरी बात एक जो महत्वपूर्ण ये है कि खाली बड़ा होना अपने आप में वो वो कोई कोई एक ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसके लिए आप एस्पायर करें। खाली नंबर्स की जहाँ तक बात आती है कि जैसे पाँच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी या PNB का सबसे बड़ा बैंक बन जाना, या एक नंबर नंबर पे जो हमारा ऑब्सेशन है, क्योंकि जब हम दूसरे कॉन्टेक्स्ट में जैसे हम इसकी बात करें कि एचडीआई की बात करें या पर कैपिटा जीडीपी जहाँ ज़्यादा है या हैप्पीनेस इंडेक्स की बात करें, तो जो जो पहले दस बड़े जीडीपी वाले देश हैं वो उसमें कहीं नहीं आते हैं। उसमें लग्जमबर्ग या इस या आयरलैंड इस तरह के देश
जी।
वो भूटान आएगा
ऊपर आते हैं।
डिबेट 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 अलग है, डिबेट अलग
उसमें सबसे टॉप पर।
तो नहीं, तो उसी कॉन्टेक्स्ट में तो नंबर से जो ऑब्सेशन है उसमें जैसे एक एक, एक ब्रिटिश अर्थशास्त्री रहे हैं चार्ल्स गुडहार्ट, जैसे जिन जिनका गुडहार्ट लॉ है, जो ये कहता है कि अगर आपका जो फोकस है, if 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 policy is anchored to a number, so number assumes prominence and policy goes into the background.
है। जी जी सर, Okay,
तो आप नंबर तो अचीव कर लेते हैं जैसे तैसे, जैसे हम सारी स्कीम्स में भी देखते हैं, तो तो नंबर्स अचीव हो जाते हैं। और एक एक मैं इसमें एक एक अपने अनुभव पे एक पर्सनल एक इसमें एक ये देना चाहूँगा कि भाई हमारा फोकस कैसे डाइवर्ट होता है। जैसे बैंकिंग है तो बैंकिंग बैंक बड़े तब होंगे जब आपका एक मुश्त, जैसे आपने कहा कि निर्बाध फोकस बैंकिंग पर हो, कस्टमर पर हो, बट किस तरह से वो फोकस हमारा भटक जाता है। जैसे अभी ये बात हो रही है कि मैन्युफैक्चरिंग इंक्रीज होगी, मैन्युफैक्चरिंग पे की पे आपका क्रेडिट फोकस हो। एक जैसे छोटा सा उदाहरण, वो इससे कोई सीधा लिंक नहीं है, बट वो वो ये सिद्ध ज़रूर करेगा कि हमारा ध्यान किस तरह भटकता है। जितनी जैसे पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी होती है तो वो सारे साल वो दौरा करती हैं, घूमती हैं, वो सारे के जिम्मेदारी बंदोबस्त की बैंकिंग डिवीज़न पर होती है। वो अल्टीमेटली वो पैसा रीइम्बर्स लोकसभा सेक्रेटेरिएट करता है, लेकिन पूरे जितने बैंक हैं, आला अधिकारी उनके सीएमडी से लेके नीचे तक सारे लोग बंदोबस्त में लगे रहते हैं। तो बैंकिंग से आपका उतने देर ध्यान भटका है जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है।
जैसे हिंदी हिंदी का ऑडिट होता है उसमें भी यही सब कुछ।
हाँ, तो और उसमें होता ही है कि आप ये बंदोबस्त होता है, गिफ्ट दिए जाते हैं जिसपे कि लोकसभा सेक्रेटेरिएट ने
यहाँ मैं एक छोटी
बिल्कुल, मैं पहले कंक्लूड करूँ तिवारी जी की बात की कहने का आशय ये है कि साइज़ का एफिशिएंसी से बहुत लेना देना नहीं है, उसके स्ट्रक्चर को भी हमें देखना है। ख़ासतौर पर आपने बताया सरकारी बैंक जिसमें बाहरी दखल संसदीय समिति एक तरह से बाहर से है और उसमें इतना टाइम टॉप मैनेजमेंट का डाइवर्ट होता है कि कहीं ना कहीं दिक्कत आती है। आखिरी सवाल मैं आपसे करूंगा तिवारी जी, उपाध्याय जी, पिछले कुछ सालों में मैंने देखा कि ज्ञान संगम, इंद्रधनुष, ये सब सरकारी बैंकों के लिए आई और ये नया प्रयोग है। तो आपको लगता है कि सरकारी बैंकों के साथ प्रयोगों की रफ्तार इतनी फास्ट होनी चाहिए कि मतलब अभी आपने ये किया ज्ञान संगम, फिर इंद्रधनुष में आ गए या फिर आप MERGER पे आ गए, थोड़ा वक्त देना चाहिए या ये गति आपको लगता है कि ठीक ही
नहीं, 2014 में जब ये नई सरकार आई थी तो उन्होंने बड़ी पॉजिटिविटी के हिसाब से नाम भी बहुत अच्छा दिया था इंद्रधनुष, लेकिन जब उन्होंने अलमारी खोल के देखी तो उसमें से कंकाल गिर पड़े उनके ऊपर, क्योंकि वो जो एनपीए थे वो बहुत ज़्यादा छुपाए गए थे और एवरग्रीनिंग चलती थी, वो सब नाटक उसमें जो नज़र आया उनको, तो फिर उन्होंने दूसरा रुख रुख अख्तियार कर लिया और उसके बाद उन्होंने ये सोचा कि ये तो बड़ी गड़बड़ हो जाएगी, इनको मर्ज करना बहुत आवश्यक है। तो ये इस तरीके का नेगेटिव तरीके से उठाया गया कदम आपको नज़र आ तो रहा है, लेकिन ये अल्टीमेटली घूम फिर के फिर नरसिंहम कमेटी में पहुंच जाते हैं जिसकी वजह से हो रहा है। लेकिन आप ये देखिए, अगर पाँच लाख करोड़ की आपकी ECONOMY होती है इस डॉलर, तो डबल हो जाती है। तो अगर डबल होगी तो क्या बैंकों का बिजनेस डबल नहीं होगा? जाएगी कहाँ ECONOMY, जीडीपी जाएगी कहाँ? कहीं ना कहीं किसी बैंक में तो प्लेस होगी वो, कहीं ना कहीं बिजनेस में तो प्लेस होगी। तो इनके जो बिजनेसेस हैं, जो आपको टर्नओवर सत्रह लाख करोड़ अठारह लाख करोड़ का काम दिखाई दे रहा है बैंकों का, यदि हम अचीव करते हैं उस चीज़ को जिसके लिए हम एस्पायर करते हैं, तो इनका बिजनेस भी डबल होने वाला है।
नहीं, लेकिन उसमें एक मुद्दा ये आता है, जो पाँच ट्रिलियन डॉलर की जो बात कर रहे हैं हम, उसका आधार ऐसा कुछ नहीं, वो एक खाली एक वर्किंग ग्रुप का एक रिपोर्ट है, उस पर नहीं नहीं उस पर कि कोई किसी कोई सरकार या कैबिनेट की कोई मंजूरी नहीं है, तो उसको इतना सैक्रोसैंक्ट मांग लेना कि
फिगर है?
देखिए, बीस परसेंट के हिसाब से पाँच साल में डबल हो जाती है, दस परसेंट के हिसाब का ग्रोथ तो हमारा है ही, इन्फ्लेशन मिला मिलू के तो दस ही परसेंट बचता है खाली।
इस पे फाइव ट्रिलियन ECONOMY भी हमने प्रोग्राम किया हुआ है, इस पे सर दोबारा भी करेंगे, तब आपको दोबारा इस पर डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम फोकस कर रहे थे बैंकों के विलय पर। तो कुल मिला के दस के चार यानी दस बैंकों के चार बैंक हो गए हैं 2017 में जो 27 सरकारी बैंक थे वो अब 12 रह गए हैं। लेकिन ये नंबरों का कम होना इस बात का बिल्कुल सबूत नहीं और संकेत नहीं है कि सारी चीज़ें बहुत स्मूथ चल रही हैं। जैसा हमारे मित्रों ने बताया कि वर्क कल्चर के चैलेंजेस हैं, तकनीक के चैलेंजेस हैं और सबसे बड़ी बात अर्थव्यवस्था में चैलेंजेस हैं। बैंकिंग अर्थव्यवस्था का एक तरह से मिरर, एक तरह से आईना होती है। अगर अर्थव्यवस्था में सब कुछ ठीक नहीं है तो बैंकिंग में सब कुछ ठीक दिखाई नहीं पड़ेगा। हमारे दोनों मित्रों ने इस चर्चा में भाग लिया। आप सबको धन्यवाद। नमस्कार, धन्यवाद।